वन मंडल बैकुंठपुर अंतर्गत वन परिक्षेत्र चिरमिरी में इन दिनों अवैध कारोबारियों ने अपना शिकंजा कस लिया है, जिस पर वन परिक्षेत्र चिरमिरी के अधिकारी बाइटिया वर्जन देने से भागते नजर आ रहे हैं, जहां उनके द्वारा साफ साफ कह दिया गया कि वो बाइट देने के लिए अधिकृत ही नहीं है। जब रेत के अवैध उत्खनन पर हमारे The YWN News की टीम द्वारा पूरा मामले को दर्शाया गया। आइए जानते हैं क्या है पूरा मामला।
नमस्कार, मैं हूं देवाशीष और आप देख रहे हैं The YWN News. आज हम खड़े हैं वन मंडल बैकुंठपुर अंतर्गत वन परिक्षेत्र चिरमिरी में और मैं आपको यहाँ चलने वाले अवैध कारोबारों का एक पुख्ता प्रमाण आज दिखाऊंगा। यहाँ पर उच्च अधिकारियों के नाक के नीचे किस तरह से लंबे समय से यहाँ पर अवैध कारोबार संचालित है अवैध कारोबारियों द्वारा। वन परिक्षेत्र चिरमिरी वन संपदा एवं वन वनस्पतियों से परिपूर्ण हरा भरा एक क्षेत्र है, मगर इस वन परिक्षेत्र में जो अवैध कारोबारी हैं, जिनके द्वारा अवैध लकड़ी कटाई की जाती है एवं रेता रेते का अवैध उत्खनन होता है, तो यहाँ पर किसी न किसी तरह से इस वन संपदा को हानि एवं क्षति पहुँचाया जाता है। मेरे पीछे ही महुआरी डांड करके ये जो क्षेत्र है, यहाँ पर मेरे पीछे ही नाला है और वहाँ पर मैं आपको आगे विजुअल्स में दिखाना चाहूँगा किस तरह से वहाँ पर अवैध कारोबारियों द्वारा अवैध उत्खनन किया जाता है, रेता रेता उत्खनन किया जाता है। मगर दिन दहाड़े जो ये अवैध उत्खनन चलता है, क्या इसकी जानकारी उच्च अधिकारियों को नहीं है? हम अगर बात करें वन परिक्षेत्र अधिकारी चिरमिरी की, जिन्हें यहाँ पदस्थ हुए कुछ माह बीत चुके हैं, तो क्या उन्हें उनके ही परिक्षेत्र में चल रहे इन अवैध कृत्यों का कोई भी जानकारी नहीं है? अगर नहीं है तो उन्हें अपने वन परिक्षेत्र में चल रहे अवैध कारोबारों पर सख्त रूप से कार्रवाई करनी चाहिए और ध्यान देना चाहिए कि उनके नाक के नीचे से उन उनके परिक्षेत्र में ही इस तरह का अवैध कारोबार चल रहा है, जिस पर अभी तक प्रतिबंध उच्च अधिकारियों द्वारा नहीं लग सका है। देखना अगर आगे ये होगा कि इसकी जानकारी जब वन परिक्षेत्र अधिकारी चिरमिरी को होगी, या हो सकता है पहले से ही उन्हें जानकारी होगी, मगर उनके द्वारा किसी तरह की सख्त कार्रवाई नहीं की गई है। अगर इस पर सख्त कार्रवाई नहीं होती है तो कहीं ना कहीं इस पर ये बात पूर्ण रूप से कही जा सकती है कि इस अवैध कारोबारियों के साथ में कहीं ना कहीं तालमेल जमा होगा, या तो किसी कहना चाहिए कि राजनीतिक दलों का भी संरक्षण इन अवैध कारोबारियों को प्राप्त होगा। साथ ही साथ कहीं ना कहीं इस अवैध कारोबार में संलिप्त कुछ ना कुछ उच्च अधिकारी भी किसी रूप से सम्मिलित होंगे। मैं आपको मेरे पीछे ही जो नाला है वहाँ पर वर्तमान में गाड़ियाँ लगी हैं, कहना चाहिए कि ट्रैक्टर लगा हुआ है और वहाँ पर किस तरह से अवैध उत्खनन चल रहा है, आइए मैं आपको दिखाना चाहूँगा।
इसका गाड़ी मालिक का नाम नहीं पता है? निक्की छोटी बाजार का।
तो आप देख सकते हैं मेरे पीछे ये महुआरी डांड के लिए रास्ता है। चिरमिरी से खदान की तरफ से नीचे नाला तरफ महुआरी डांड के लिए रास्ता है और वहीं से ये जो रेता उत्खनन करके वहीं से परिवहन करते हुए यहाँ लाया जा रहा है। मैं अपने कैमरामैन से चाहूँगा कि वो अच्छे से साफ दिखाएंगे किस तरह से ये रेता ट्रैक्टर में लोड करके यहाँ से लाया जा रहा है। ये आप देख सकते हैं कि ये जो रेता है ये वही महुआरी डांड से ये रेता अवैध रूप से उत्खनन करते हुए लाया जा रहा है। सबसे मुख्य सवाल खड़ा होता है वन परिक्षेत्र अधिकारी चिरमिरी के ऊपर। हम जब भी उन, आ, उनसे इस संबंध में बातचीत करने का प्रयास करते हैं या उन्हें इसकी जानकारी देते हैं, वो अधिकांश या तो फ़ोन उठाते नज़र नहीं आते या तो वो कहीं ना कहीं मुंह छुपाते नज़र आते हैं। इस संदर्भ में जब भी उनसे बात की जाती है वो कहीं ना कहीं टाल मटोल करते नज़र आते हैं। क्या उनके इस तरह के रवैये से ये कहा जा सकता है कि कहीं ना कहीं आ, उनके नाक के नीचे से ये जो रेता है उत्खनन हो रहा है वो खुद भी इसमें संलिप्त हैं? ये मुख्य सवाल उन पर इसलिए खड़ा होता है क्योंकि हम जब भी उनसे बात करने की कोशिश करते हैं तो वो कहीं ना कहीं इस संबंध में टाल मटोल करते हुए इस इन गंभीर मुद्दों पर अपनी प्रतिक्रिया नहीं देते हैं और कहीं ना कहीं मुंह चुराते हैं या फिर कहा जाए तो वो बाइट देने से बचते नजर आते हैं।